Hello everyone, मैं हूं ममता और स्वागत है आपका Kalakari Hub में। फ्रेंड्स, Fried modak बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक कप गेहूं का आटा लिया है और एक बड़ा चम्मच इसमें हमने सूजी ली है। और अब हम इसमें थोड़ा सा नमक मिला देंगे, लगभग हाफ टी स्पून, और दो बड़ा चम्मच इसमें हमने ऑयल लिया है। और ऑयल को अभी हम अच्छे से ना मिक्स कर लेंगे आटे में। आप यहाँ पर Maida भी ले सकते हैं, गेहूं का आटा भी ले सकते हैं या मिक्स भी ले सकते हैं। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। पूरे आटे पर ना अच्छे से ऑयल लगना चाहिए। ये देखिए, जब आप इसको इस तरीके से बांधेंगे ना तो ये बनने लग जाएगा, इतना आपको इसमें ऑयल चाहिएगा। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालकर और इसको एक अच्छा सा डो लगा लेंगे, कैसा कि ना ज़्यादा हार्ड हो और ना ज़्यादा सॉफ्ट हो, मीडियम टाइप का हमें डो बनाना है। पानी थोड़ा-थोड़ा यूज़ करें, इसमें एक साथ ज़्यादा बिल्कुल भी ना डालें। जब ये आटा थोड़ा सा इकट्ठा होने लग जाए तब थोड़ा-थोड़ा पानी लगाकर इसको इस तरीके से गूंद लें। और फिर हम इस आटे को ना इस तरीके से रोल बना लेंगे, फैलाएंगे ऐसे करके दोनों हाथों से और रोल बना लेंगे, एक बॉल शेप दे देंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा घी लगा देंगे। ऑयल लगा सकते हैं, घी लगा सकते हैं। और बस इसको फिर हम ढककर 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे। थोड़ा सा रेस्ट करना भी ज़रूरी है आटे के लिए। चलिए अभी नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। एक पैन में हमने एक बड़ा चम्मच घी लिया है और एक कप इसमें हमने डेसिकेटेड कोकोनट लिया है, यानी नारियल का जो बुरादा होता है, और इसको हम लगभग 2 मिनट के लिए भून लेंगे, ज़्यादा नहीं। और गैस का फ्लेम ध्यान रखें कि लो रखना है, हाई बिल्कुल भी ना करें। बीच में थोड़ा सा मीडियम कर सकते हैं पर हाई बिल्कुल ना करें। 2 मिनट के बाद अब हम इसमें आधा कप जैगरी पाउडर डाल देंगे। आप जैगरी पाउडर की जगह शुगर या गुड़ भी यूज़ कर सकते हैं। आप गुड़ को कद्दूकस करके डाल दें। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे, डेसिकेटेड कोकोनट में अच्छे से मिक्स कर लें। गैस का फ्लेम लो रखें और तब तक कुक करें जब तक कि ये कोकोनट पाउडर में अच्छे से मिक्स ना हो जाए जैगरी पाउडर। अब हमने इसमें कटे हुए काजू बादाम डाल दिए हैं। आप और भी कोई ड्राई फ्रूट्स यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गया है हमारा मिक्सचर। ये हमारी फिलिंग है modak की। इसको अभी हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया। चलिए अभी अपने डो को देख लेते हैं। डो बहुत ही अच्छा है, बिल्कुल ना ज़्यादा हार्ड है और ना ज़्यादा सॉफ्ट। और इसमें से थोड़ा सा पार्ट लेंगे डो से और इस तरीके से ना जैसे रोटी बनाते हैं उस, उस तरीके से एक बॉल बना लेंगे और उसको फिर इस तरीके से फ्लैट कर लेंगे। थोड़ा सा आटा ले लें, साथ में लगा लें इसके और फिर इसको एक छोटी सी रोटी के जैसे बेल लें, यानी एक पूरी जो होती है ना उतनी। देखिए ना ज़्यादा मोटी है और ना ज़्यादा पतली, बिल्कुल पतली भी नहीं करनी और थोड़ी मोटी भी नहीं रखनी है ज़्यादा। और साइड्स में हमें थोड़ा पानी लगा लेंगे इसकी साइड्स में और फिर हम इसमें अपनी जो फिलिंग बनाई थी हमने उसको भर देंगे। और ये देखिए इस तरीके से हमें रोटी को साइड से उठाकर प्लीट्स डालते जाना है। ये देखिए इस तरीके से बहुत ही आसानी से बन जाता है, सांचे वगैरह की कोई ज़रूरत नहीं है, हाथ से ही आप बना सकते हैं।
ये देखिए, और ज़्यादातर ये फ्राइड वाले modak तो हाथ से ही बनाए जाते हैं, बहुत ही सुंदर बनते हैं। ये देखिए, बहुत ही सुंदर modak बनेंगे और बिल्कुल भी नहीं फटेंगे। इसी तरीके से मैंने अपने सारे modak बना लिए। चलते हैं गैस की तरफ। कढ़ाई में ऑयल गर्म हो गया है और एक एक करके modak डाल देंगे। और ऑयल जब आपको चेक करना हो ना तो थोड़ा सा जो ये हमने आटे आटा था ना, छोटा सा टुकड़ा डाल के देख ले, एकदम ऊपर आ जाएगा। बस यही सही पॉइंट है कि आप modak डाल दें, ऑयल सही गर्म है। गैस का फ्लेम आप मीडियम रखें। ये देखिए कितने बढ़िया से फ्राई हो गए हैं। उलटते पलटते ये थोड़ा सा हल्का गोल्डन ब्राउन कलर कर लेना, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, हल्का ही गोल्डन ब्राउन रखना है। और इसी तरीके से हम अपने सारे modak को फ्राई कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। और ये लीजिए हमारे modak बनकर बिल्कुल रेडी हैं, बहुत ही बढ़िया बने हैं। इतनी टेस्टी स्टफिंग है, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है और ये एक भी modak हमारा बिल्कुल नहीं फटेगा और हमने हाथ से ही बना लिए हैं। ये देखिए गणपति बप्पा के लिए हमारे ये फ्राई वाले modak बनकर बिल्कुल रेडी है। तो फ्रेंड्स, इस Ganesh chaturthi आप ये स्टफिंग वाले फ्राई modak बनाइए, बहुत ही टेस्टी बनेंगे और आसानी से बना सकते हैं और गणपति बप्पा को भोग लगाइए। फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना और भी इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thanks for watching.